इस वीडियो में हम Wordpress के Dashboard और साइड में जितने भी मेन्यूज़ हैं इनके बारे में जानेंगे ये क्या है और कैसे इनका क्या फंक्शन है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले अगर आप Wordpress के एडमिन में आप लॉगिन करोगे तो आपको Wordpress का ये Dashboard दिखेगा। अगर आपने कोई एसईओ प्लगइन इंस्टॉल किया रहेगा, जैसे कि इसमें रैंक मैथ इंस्टॉल्ड है, तो आपको यहाँ पे दिखेगा। अगर आपने कुछ रिडायरेक्शन सेट किए रहेंगे या कुछ भी, यहाँ से आप क्विकली चाहे तो कोई भी अपना एक पोस्ट ड्राफ्ट के तौर पे सेव कर सकते हैं उसे इस ऑप्शन से, यहाँ पे Wordpress के Dashboard से। आप अगर चाहते हो कोई और भी अपने विडजेट्स के बॉक्सेस को ड्रैग करके लाना तो आप यहाँ पे ला सकते हो ड्रैग करके बॉक्सेस को। ये Wordpress का थोड़ा एक्सटेंडेड व्यू है क्योंकि ये स्क्रीन का रिजोल्यूशन थोड़ा ज़्यादा है। अगर आपकी स्क्रीन का रिजोल्यूशन कम होगा तो मे बी हो सकता है आपको ये ना दिखे ड्रैग बॉक्सेस हेयर वाला ऑप्शन। यहाँ पे आपको दिखता है आपके साइट के हेल्थ स्टेटस, जो आपका वेबसाइट कैसे फंक्शन कर रहा है कैसे नहीं कर रहा है उसका स्टेटस दिखता है बेसिकली आपको यहाँ पे। अगर कोई अपडेट्स रहेंगे या कोई मालवेयर रहेगा तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे जैसा कि मैं क्लिक करके आपको दिखा भी दूँ इस साइट का स्टेटस, अभी ये लोड हो रहा है रिजल्ट, ये देख सकते हो आप, गुड है। यहाँ पे एक हमें कह रहा है कि एक रिकमेंडेड इम्प्रूवमेंट है कि आपको रिमूव कर देना चाहिए अपने इनएक्टिव वो थीम्स, एक आध इनएक्टिव थीम्स है इसमें, ये नहीं है इंपॉर्टेंट इसमें। इसमें हमें Dashboard जानना है, Dashboard क्या होता है बेसिकली पूरा Wordpress का। यहाँ पे आपको Wordpress के इवेंट्स और न्यूज़ दिख जाते हैं। अगर कोई भी Wordpress का इवेंट होता रहेगा या कोई भी न्यूज़ रहेगा Wordpress से लेके तो आपको वो मिल जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे अवेलेबल रहता है Wordpress के Dashboard में, आप देख सकते हो इवेंट्स दिखा रहे हैं। मुंबई में एक इवेंट है, एक थाने में होने वाला एक और मुंबई में इवेंट है, इनके डेट भी दिखाते हैं यहाँ पे। और उसके नीचे हमें दिख जाता है हमारे टोटल ये जो Wordpress वेबसाइट है उस पर टोटल कितने पोस्ट होते हैं, कितने पेजेस होते हैं वो दिख जाता है। उसके नीचे हमें एक्टिविटीज़ देखने को मिल जाते हैं कि हमें हमने कौन-कौन से अभी रिसेंटली पोस्ट पब्लिश किए हैं या कौन-कौन से आर्टिकल पब्लिश किए हैं, हमारा वेबसाइट कैसा चल रहा है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा साइट किट का समरी। अगर आप गूगल साइट किट इंस्टॉल करोगे तो, जो कि लगभग सारे ही Wordpress यूज़र्स इंस्टॉल करते हैं गूगल साइट किट, वो आप बाद में जान लेना गूगल साइट किट क्या होता है। अगर नहीं तो आपको अगर जानना भी है तो आप प्लेलिस्ट में वीडियो होगा पड़ा हुआ, आप उसको खोल के देख सकते हैं। यहाँ पे तो साइट किट का हमें डेटा दिखा रहा है कि कितने विजिटर्स आए हुए इस वेबसाइट पे, कितना उन्होंने टाइम स्पेंड किया हुआ, टोटल इंप्रेशंस कितने इस वेबसाइट के और कितने क्लिक्स मिले इस वेबसाइट को गूगल सर्च से, ये दिखा रहा है। ये हमारे पोस्ट का है कि उस पर कितने कितने पेज व्यूज़ हैं, क्या है, कैसे है, यही सब रहता है Dashboard में एडमिन के Wordpress के।
अब हम बात करते हैं बगल में या साइड में जितने भी मेन्यू ऑप्शंस हैं इनके बारे में। तो सबसे पहला तो Dashboard होता है जो कि मैंने समझा दिया। उसके बाद हमें यहाँ पे अपडेट्स का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे जब आप अपडेट्स पे क्लिक करोगे तो अगर कोई भी नया अपडेट आया रहेगा Wordpress पे या कोई भी आपके थीम्स में या प्लगइन्स पे, तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अगर आपको अपडेट करना हो तो आप अपडेट कर लोगे यहाँ से। उसके बाद नीचे अगर आप साइट किट इंस्टॉल किए रहोगे तो आपको साइट किट का ऑप्शन दिखेगा। साइट किट पे आप क्लिक करोगे तो आपको पूरा साइट किट का डेटा दिख जाएगा, आपका कितना ट्रैफिक आ रहा है वेबसाइट पे, कंटेंट कैसा चल रहा है, कौन-कौन से आपके पेजेस किस पे कितना व्यू है, बाउंस रेट कैसा है, सेशन ड्यूरेशन कैसा है, आपके, आपको आपके वेबसाइट का पेज स्पीड मिल जाएगा, टेस्ट मिल जाएगा, एक्सपीरियंस पूरा कैसा है आपके वेबसाइट का, आपको आपका एडसेंस का मिल जाएगा कि आपका वेबसाइट एडसेंस से कितना अर्निंग हो रहा है। ये तो अभी कनेक्टेड नहीं है एडसेंस से, इसलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पे नीचे उसके हम चाहे तो साइट किट का सेटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे का कनेक्शन है, बस एडसेंस का कनेक्शन नहीं है इस पर, जो कि अप्रूवल लेना होता है एडसेंस का, फिर जाके ये आराम से कनेक्ट हो जाता है। उसके नीचे हमें मिलता है पोस्ट का ऑप्शन। यहाँ पे आप जितने भी पोस्ट करते हो अपने पोस्ट को देख सकते हो। ये जैसे कि इस पर टोटल 27 पोस्ट है तो एक पेज पे केवल 20 पोस्ट ही रहते हैं। उसके बाद बाकी के 7 पोस्ट आपको दूसरे पेज पे मिल जाएंगे। अगर आप 100 पोस्ट करते हो तो ये आपके 5 पेजेस में हो जाएंगे टोटल। यहाँ पे आप फिल्टर कर सकते हो अपने पोस्ट को कैसे देखना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके कितने पोस्ट है, टोटल ब्लॉग पे कितने पोस्ट हैं। अगर और भी यूजर्स हैं आपके ब्लॉग पे तो आपको पब्लिश पोस्ट का ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ से आपके जितने भी पब्लिश पोस्ट है वो दिख जाते हैं आपको। आपका ड्राफ्ट का मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके कितने पोस्ट ड्राफ्ट में सेव्ड हैं। उसके बाद अगर कोई पिलर कंटेंट आपने ऐड किया हुआ है तो वो आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपको नहीं पता है पिलर कंटेंट क्या होता है तो आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो, वीडियो उसका मिल जाएगा आपको। उसके बाद यहाँ पे ऐड न्यू का रहता है, या यहाँ से भी हम यहाँ से नया पोस्ट ऐड कर सकते हैं एकदम आसानी से क्लिक करके इस ऑप्शन पे। उसके बाद नीचे इसके कैटेगरीज रहते हैं। यहाँ पे आप जितने भी कैटेगरी बनाओगे या कुछ भी करोगे आपको वो मिल जाएगा। उसके नीचे आपको टैग्स का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको सारे टैग्स मिल जाते हैं। उसके नीचे आपको मीडिया दिखेगा। मीडिया में जितना भी आप फोटो या कुछ भी मीडिया अपलोड करोगे वो मिलेगा आपको आपके ब्लॉग का या वेबसाइट के। यहाँ पे आप ऐड न्यू ऑप्शन पे क्लिक करके नया मीडिया भी ऐड कर सकते हो अपने कंप्यूटर से, अपने ब्लॉग या वेबसाइट पे। उसके नीचे आपको पेजेस का ऑप्शन मिलता है। पेजेस एकदम सेम एज यूजुअल, जैसे कि हमारे पोस्ट थे वैसे ही पेजेस भी होते। इसमें भी आप पब्लिश पे आके देख सकते हो, फिल्टर करके देख सकते हो पेजेस को। अगर आप बहुत सारे पेजेस रखते हो तो आपको यहाँ पे अलग-अलग पेज पे जाने का मिल जाएगा, जैसे कि पोस्ट पे हमारा होता है सेम एज यूजुअल। बस पेजेस में ये रहता है कि ये जनरली स्टैटिक कंटेंट के को मॉडल करने के लिए हम पेजेस का यूज़ करते हैं। पोस्ट के लिए पोस्ट डायनेमिक कंटेंट के लिए करता है आदमी यूज़।
उसके नीचे आपको कमेंट्स मिल जाता है। कमेंट्स में अगर आपके ब्लॉग पे कोई भी कमेंट करता है या कोई भी पेंडिंग कमेंट है या कोई भी पिंग पिंग बैक है तो वो आपको मिलता है कमेंट में। यहाँ पे यहाँ पे अभी इस ब्लॉग पे कोई भी कंटेंट या कमेंट नहीं है, इसीलिए ये नहीं दिख रहा है। उसके नीचे अगर आप रैंक मैथ इंस्टॉल करोगे या कोई भी एस प्लगइन इंस्टॉल करोगे तो जनरली वो रहता है। यहाँ पे रैंक मैथ इंस्टॉल्ड है तो ये हमें रैंक मैथ का ऑप्शन दिख रहा है। ये पूरी रैंक मैथ की सेटिंग है इस प्लग इस वेबसाइट में या ब्लॉग में आप कह लो तो। उसके बाद अगर हम रैंक मैथ के नीचे जाते हैं तो हमें अपीयरेंस दिखता है। यहाँ पे थीम्स रहते हैं कि जो भी आप नया थीम ऐड करना चाहो, कैसे ऐड करना चाहो, कौन सा थीम आप ऐड करना चाहो तो वो कर सकते हो। उसके नीचे आपको प्लगइन्स मिल जाता है कि प्लगइन के सेक्शन में आके आप नए प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो या आपने कोई भी पुराने प्लगइन आपको नहीं पसंद है तो उसको आप डीएक्टिवेट करके हटा के डिलीट कर सकते हो, या आप चाहे तो खुद से ही अपना एक आध प्लगइन अपलोड कर सकते हो Wordpress पे अगर आप चाहो तो, या तो आप प्लगइन के फाइल को भी एडिट कर सकते हो अगर आपको मन हो तो, लेकिन मुझे नहीं करना है अभी तो मैं इसको गो बैक कर दे रहा हूँ। उसके नीचे आपको यूज़र्स का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटल कितने यूज़र्स हैं आपके ब्लॉग में या वेबसाइट पे। आप चाहो तो नए यूज़र्स को भी ऐड कर सकते हो। अगर आप चाहो अपने प्रोफाइल को कस्टमाइज़ करना तो वो अभी आप यहाँ से कर सकते हो। ये जैसे कि मेरा प्रोफाइल है इस ब्लॉग पे, मैं इसे जैसे चाहूँ अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर दूँ। अभी तो मुझे केवल समझाना ही है आपको क्या क्या ऑप्शंस है। तो अब नीचे चलते हैं। उसके नीचे आपको टूल्स मिल जाते हैं। टूल्स में आप चाहो तो आप इंपोर्ट का आपको ऑप्शन मिलेगा, एक्सपोर्ट का मिलेगा, आप साइट हेल्थ देखने का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि Dashboard में रहता है। और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जो कि एक बिगिनर के लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, आपको तो केवल समझना ही है क्या क्या कैसे है। उसके नीचे हमें सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। आप अगर सेटिंग्स पे क्लिक करोगे तो आपको आपके वेबसाइट का साइट टाइटल या टैग लाइन रखने का मिल जाता है। उसके बाद Wordpress या साइट का आपको यूआरएल रखने को मिल जाता है। उसके नीचे आप एडमिन ईमेल सब कुछ मिल जाता है। आप डेट का और टाइम का कर सकते हो, कैसे दिखेगा। उसके नीचे अगर आप कोई कैश प्लगइन यूज़ करोगे, जैसे कि इसमें लाइट स्पीड कैश यूज़ होता है, तो वो मिल जाता है आपको ऑप्शन यहाँ पे। नीचे ये कोलैप्स मेन्यू रहता है, तो अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं ये मेन्यू कोलैप्स हो गया सिंपल से व्यू में। यहाँ पे ये Dashboard पे हम चलते हैं, फिर से क्लिक करते हैं, इसको मैं अनकोलैप्स कर दूँ। अगर आपको और भी चीज़ें जाननी हो Wordpress को लेके तो आप अगली वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा Wordpress for beginners का, आप उसको क्लिक करके देख सकते हो। Thank you.